हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, फिर से एक मैं नया वीडियो, नया टॉपिक आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आपका भी नौवां महीना लग गया है, नौवां महीना लगते ही कभी भी आपका लेबर पेन शुरू होने का अंदेशा रहता है। लेकिन क्या होता है कि कुछ महिलाओं का जो डॉक्टर के द्वारा बताई गई डिलीवरी डेट, जो डेट होती है, ईडीडी डेट होती है, वो क्रॉस हो जाती है। इसके बाद भी उनका लेबर पेन नहीं आता है। तो क्या होता है कि जब उनका लेबर पेन नहीं आता है तो परेशान होने लगती हैं कि अब मैं क्या करूँ, लेबर पेन तो आया ही नहीं। तो डॉक्टर के पास जाती हैं, डॉक्टर कुछ दवा या फिर कुछ और देकर उनको बोलता है कि ठीक है, थोड़े दिन और वेट कर लो। लेकिन मैं आपको एक, एक आज इस वीडियो में तीन ऐसे घरेलू नुस्खे बताने वाली हूँ जिसको कि अगर आपका छत्तीसवां वीक या सैंतीसवां वीक ख़त्म हो गया है और अगर आपका लेबर पेन नहीं आ रहा है तो आप अड़तीसवें वीक से आपको ये तीन चीज़ लेना शुरू कर, तीनों में से कोई एक चीज़ आपको लेना शुरू कर देना चाहिए। अगर इन चीज़ को आप लेती हैं लिमिट मात्रा में तो आपको गारंटी है लेबर पेन ज़रूर आएगा। सबसे पहला है रस भरी की पत्तियाँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैजिक की तरह काम करती है। रस भरी की पत्तियों का आप चाय बना लीजिए, इसमें आपको कुछ डालना नहीं है। अगर इसका स्वाद आपको कड़वा लग रहा है तो हल्का सा मीठा के लिए गुड़ डाल सकती हैं। इसके बाद आपको इसमें कुछ मिलाना नहीं है और आपको एक कप से थोड़ा सा कम आपको, मतलब एक कप, छोटी सी कप से एक कप आपको लेना है। ये अगर पी लेती हैं तो आप अड़तीस वीक से आप पीना शुरू कर देती है। अगर आपका ड्यू डेट क्रॉस हो गया है, अगर लेबर पेन नहीं आ रहा है, तो अगर इस चीज़ को आप लेना शुरू कर देती हैं रस भरी की पत्तियों का चाय, तो आपको लेबर पेन गारंटी के साथ आ जाएगा। क्योंकि ये क्या करता है, ये आपके पेल्विस के एरिए को मुलायम और लचीला बनाने लगता है और आपके यूट्रस में कंट्रैक्शन पैदा करने लगता है, जिससे कि आपको आसानी से लेबर पेन आना शुरू हो जाता है। इसके बाद ये ये एक और आपको मैं बात बता देती हूँ कि अगर आपके प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई का मतलब कोई नहीं, ना तो आपको बीपी है, ना तो शुगर है, ना तो थायराइड है, ना तो आपको आप बच्चा उल्टा है, ना तो आपको प्रेगनेंसी में डॉक्टर ने बताया है कि कोई कॉम्प्लिकेशन है, बेड रेस्ट है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो ही इन चीज़ों को आपको उपयोग करना चाहिए, वरना आपको उपयोग नहीं करना चाहिए। अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, तो इन चीज़ों को आप उपयोग करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, वरना इन चीज़ों का आप उपयोग मत करें। और इन चीज़ों का उपयोग आप लिमिट मात्रा में करें। ये नहीं कि मैंने आपको बता दिया कि आप ये चीज़ लेंगी तो आपको कॉन्ट्रेक्शन आने लगेगा लगेगा लेबर पेन आने लगेगा, तो इसका जो उपयोग आप बहुत ज़्यादा तीन तीन कप चार चार कप पीने लगे, इसको आपको नहीं करना है। आपको केवल लिमिट में एक कप ही लेना है, लेकिन रसभरी का फल नहीं लेना है, उसकी पत्तियाँ आपको लेना है।
अगर इसका चाय पीती हैं तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट देगा आपको लेबर पेन इंड्यूस कराने में, कॉन्ट्रेक्शन पैदा करने में। इसके बाद आपको क्या करना है, अजवाइन का पानी। अजवाइन का पानी भी काफ़ी बेनिफिट होता है आपको लेबर पेन लाने में। तो अगर आप सुबह सुबह अजवाइन का पानी खाली पेट पीती हैं तो ये क्या होता है, इसकी तासीर गर्म होती है और ये आपको लेबर पेन ला इंड्यूस कराने में काफ़ी आपकी हेल्प करेगा अगर इस चीज़ को आप सेवन करती हैं तो। लेकिन आपका जब ड्यू डेट क्रॉस हो जाता है तो ही इस चीज़ को लेना है। इसके बाद तीसरा जो चीज़ है वो है जीरे का पानी। जीरे का पानी भी काफ़ी आपको बेनिफिट देने वाला है। जीरे का पानी भी वैसे ही जैसे अजवाइन का पानी आपने बनाया वैसे ही आपको जीरे का भी पानी बना लेना है। इसके बाद इस चीज़ को आपको सुबह सुबह खाली पेट सेवन करना है। इन इन तीनों में से अगर आपका ड्यू डेट निकल गया है तो इन तीनों में से कोई एक चीज़ आपको सेवन करना है, वो भी एक कप और भी लिमिट मात्रा में। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है कि ज़्यादा मात्रा में कोई भी चीज़ अति अच्छी नहीं होती है। अगर ज़्यादा मात्रा में कोई चीज़ आप लेंगे तो ये आपको नुकसान ही करेगा, फ़ायदा नहीं करेगा। अगर आप कोई चीज़ को फ़ायदा, कोई चीज़ की फ़ायदा लेना चाहते हैं तो उसको आप लिमिट मात्रा में लें, ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं लेना चाहिए। ये जो रस भरी की पत्तियों का चाय मैंने बताया है, ये आपको इनफर्टिलिटी में भी कारगर उपाय है और आपका पीरियड में क्रैम्पिंग हो रही है उसमें भी काफ़ी आपको हेल्प करेगा। कई डॉक्टरों का ये मानना भी है कि प्रेगनेंसी के आखिरी तिमाही के दौरान अगर आप रसभरी की पत्तियों का चाय लेती हैं तो ये गर्भाशय की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है और आपके लेबर को इंड्यूस करने में आपकी काफ़ी हेल्प करता है और लेबर के दौरान आसानी से आपका जो है नॉर्मल डिलीवरी को आसान बनाता है अगर इस चीज़ को आप लेती हैं तो। लेकिन इस चीज़ को आपको लेना कैसे है मैंने आपको बताया है, तो मैं एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट करती हूँ कि किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है। तो अगर आप रसभरी की पत्तियों का चाय पीती हैं या फिर अजवाइन का चाय पीती हैं या फिर आप जो है जीरे का पानी लेती हैं तो आपको लिमिट मात्रा में लेना है, एक कप से अधिक आपको नहीं पीना चाहिए, वो भी गुनगुना सिप सिप करके आपको पीना चाहिए ताकि आपके लेबर में ये इंड्यूस करा सके। इसके अलावा अगर आपका लेबर पेन नहीं आ रहा है तो आप अपने पार्टनर के साथ रिलेशन में भी रह सकती हैं, क्योंकि ये जो है रिलेशन में रहने से ना आपको जो आपके जो हार्मोन है वो उत्तेजित होते हैं। लेकिन एक बात को आपको ख्याल रखना है कि आपके पेट पे कोई भी प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए, इस चीज़ को भी आपको भरपूर ख्याल रखना है। अगर आपके पेट पे दबाव या जोर पड़ता है तो आपके शिशु को नुकसान करेगा, तो आप रिलेशन ऐसे बनाएं जैसे कि आपके शिशु के ऊपर प्रेशर ना पड़े। तो रिलेशन बनाने से भी आपको जो लेबर नहीं आ रहे हैं, लेबर इंड्यूस होते हैं। तो ये सारे चीज़ अगर आप करती हैं तो आपको लेबर पेन आने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। लेकिन ये सारे चीज़ को करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्टेशन ज़रूर करिए। इसके अलावा ये सारे चीज़ का इस्तेमाल करती हैं तो आपके pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन।
नहीं होना चाहिए। अगर आपके pregnancy में कोई भी कॉम्प्लिकेशन है ए टू जेड तो ये सारे चीज़ों का आपको इस्तेमाल नहीं करने हैं, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। और आपको जब आपका ड्यू डेट निकल जाए तो ही इन चीज़ों का आप उपयोग करें। आशा है हमारी बात आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले video में। Thank you for watching, bye.